नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का target adda study YouTube channel पर। दोस्तों आज है 14 मार्च 2022 और हम आपके लिए लेकर आए हैं आज की कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs जो आगामी किसी भी एग्जाम की दृष्टि से बेहद ही इंपॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप अभी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएँ, जिससे आगे की अपडेट्स आपको लगातार मिलती रहें। दोस्तों वीडियो की PDF file और फास्ट ऑडियो रिवीजन के लिए आप टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। दोस्तों डेली शाम को Current Affairs की टेस्ट सीरीज क्विज के माध्यम से आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड की जाती है। तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले हम उस क्वेश्चन की तरफ चलेंगे जो आपको कल दिया गया था और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना था। दोस्तों आज भी वीडियो के लास्ट में हम आपसे एक क्वेश्चन करेंगे जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा और उस क्वेश्चन का आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं वो क्वेश्चन कौन सा था। तो दोस्तों वो क्वेश्चन था, हाल ही में विश्व किडनी दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया था, option A 9 March, option B 10 March, option C 11 March और ऑप्शन डी 12 मार्च। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन था ऑप्शन बी 10 मार्च। 10 मार्च को ही हाल ही में विश्व किडनी दिवस 2022 को मनाया गया है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के अपने पहले प्रश्न की तरफ। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, अंग्रेजों द्वारा लगभग 1200 आदिवासी क्रांतिकारियों की हत्या वाले पाल दाधवाव हत्याकांड को हाल ही में कितने वर्ष पूरे हो गए हैं? तो दोस्तों इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है 50 वर्ष, ऑप्शन बी 65 वर्ष, ऑप्शन सी है 75 वर्ष और ऑप्शन डी 100 वर्ष। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी 100 वर्ष। अंग्रेजों द्वारा लगभग 1200 आदिवासी क्रांतिकारियों की हत्या वाले पाल दाधवाव हत्याकांड को लगभग 100 वर्ष पूरे हो गए हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में चर्चित परम गंगा क्या है? तो दोस्तों इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है बैलिस्टिक मिसाइल, ऑप्शन बी युद्धपोत, ऑप्शन सी है peta scale super computer, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option C peta scale super computer. हाल ही में चर्चित Param Ganga peta scale super computer है। तो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ग्रामीण विकास विभाग द्वारा आयोजित नए भारत की नारी विषय पर प्रतिष्ठित सप्ताह का आधिकारिक हैशटैग क्या है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए हैशटैग भारत की नारी, ऑप्शन बी है हैशटैग नए देश की नारी, ऑप्शन सी है हैशटैग नया भारत और ऑप्शन डी हैशटैग नए भारत की नारी। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी हैशटैग नए भारत की नारी। ग्रामीण विकास विभाग द्वारा आयोजित नए भारत की नारी विषय पर प्रतिष्ठित सप्ताह का आधिकारिक हैशटैग हैशटैग नए भारत की नारी है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इंडिया ग्लोबल फोरम IGF 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए है Bengaluru, option B Kota, option C है रायपुर और ऑप्शन डी हैदराबाद। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option A Bengaluru. India global forum IGF 2022 का आयोजन बेंगलुरु शहर में किया गया है। दोस्तों वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो एक बार लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारत के पहले ड्रोन स्कूल का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है Jodhpur, option B Gwalior, option C Hyderabad और ऑप्शन डी तिरुचिरापल्ली। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी ग्वालियर। हाल ही में भारत के पहले ड्रोन स्कूल का उद्घाटन ग्वालियर शहर में किया गया है। तो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Role of labour in India's development नामक पुस्तक किसने लॉन्च की है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है Narendra Modi, option B Nirmala Sitharaman, option C है भूपेंद्र यादव और ऑप्शन डी वीवी गिरी। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option C Bhupendra Yadav. Role of labour in India's development नामक पुस्तक भूपेंद्र यादव ने लॉन्च किया है। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पंजाब के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है Raghav Chadha, option B Amarpal Singh, option C Chandrajit Singh और ऑप्शन डी भगवंत मान। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी भगवंत मान। पंजाब के नए मुख्यमंत्री भगवंत मान बने हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को एक बार लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किसने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम शुरू किया है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है शिक्षा मंत्रालय, ऑप्शन बी है कृषि मंत्रालय और option C NABARD, option D है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी नाबार्ड। हाल ही में नाबार्ड ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम की शुरुआत की है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
किस संस्थान ने भारत के विकास में श्रम की भूमिका नामक पुस्तक का विमोचन किया है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, option B NITI Aayog, option C है श्रम और रोजगार मंत्रालय, ऑप्शन डी एसोचैम। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी श्रम और रोजगार मंत्रालय। श्रम और रोजगार मंत्रालय ने भारत के विकास में श्रम की भूमिका नामक पुस्तक का विमोचन किया है। तो दोस्तों चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल ही में एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वेक्षण में कितने भारतीय हवाई अड्डों को एशियाई वर्ल्ड के ASQ awards 2021 में जगह मिली है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है 4, ऑप्शन बी 5, ऑप्शन सी 6 और ऑप्शन डी 7। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी 6। हाल ही में एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वेक्षण में 6 भारतीय हवाई अड्डों को एशियाई वर्ल्ड के ASQ awards 2021 में जगह मिली है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। हाल ही में किसे चार धाम परियोजना समिति का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है justice D Y Chandrachud, option B justice A K Sikri, option C professor Ravi Chopra और ऑप्शन डी जस्टिस सूर्यकांत। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option B justice A K Sikri. हाल ही में जस्टिस AK Sikri को चार धाम परियोजना समिति का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में भारतीय रेलवे के पहले गति शक्ति कार्गो टर्मिनल का सफलतापूर्वक शुरुआत किस राज्य से की गई है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है Bihar, option B Jharkhand, option C Rajasthan और ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी झारखंड। हाल ही में भारतीय रेलवे के पहले गतिशक्ति कार्गो टर्मिनल का सफलतापूर्वक शुरुआत झारखंड राज्य से की गई है। तो दोस्तों चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस शहर में देश का पहला पूर्ण महिला स्वामित्व वाला FLO औद्योगिक पार्क खोला गया है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है Jamnagar, option B Pune, option C Mumbai और ऑप्शन डी हैदराबाद। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी हैदराबाद। हाल ही में हैदराबाद शहर में देश का पहला पूर्ण महिला स्वामित्व वाला FLO औद्योगिक पार्क खोला गया है। तो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में कैटलिन नोवाक को किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है Netherland, option B Poland, option C Hungary और ऑप्शन डी सीरिया। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी हंगरी। हाल ही में कैटलिन नोवाक को हंगरी देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। दोस्तों वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को एक बार लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ विश्व कप 2022 में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है Bharat, option B Malaysia, option C Japan और ऑप्शन डी दक्षिण कोरिया। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए भारत। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ विश्व कप 2022 में भारत देश पहले स्थान पर रहा है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। कौन सा राज्य भारत का ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था वाला पहला राज्य बनने जा रहा है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है Uttar Pradesh, option B Maharashtra, option C Paschim Bengal और ऑप्शन डी दिल्ली। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। हाल ही में महाराष्ट्र भारत का ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था वाला पहला राज्य बनने जा रहा है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में virtual smart grid knowledge centre का शुभारंभ किसने किया है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है Piyush Goyal, option B R K Singh, option C Rajnath Singh और ऑप्शन डी अमित शाह। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी RK Singh. हाल ही में virtual smart grid knowledge centre का शुभारंभ RK Singh के द्वारा किया गया है। तो दोस्तों चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में इसरो द्वारा कितने यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम के लिए छात्रों का चयन किया गया है? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है 200, ऑप्शन बी 100, ऑप्शन सी 150 और ऑप्शन डी 250। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी 150। हाल ही में इसरो द्वारा 150 यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम के लिए छात्रों का चयन किया गया है। तो दोस्तों ये रहे आज के कुछ most important current affairs. Daily इसी तरह के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के लिए आप चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए होगा। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं वो क्वेश्चन कौन सा है।
तो दोस्तों क्वेश्चन है, स्टडी इन इंडिया मीट 2022 का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए है Kathmandu, option B Dhaka, option C Rangpur और ऑप्शन डी सिलहट। तो दोस्तों इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक बार लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों टेलीग्राम के साथ साथ अब आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ फेसबुक पर भी। फेसबुक पर सर्च करें target adda study और हमारे साथ जरूर जुड़ जाएं। तो दोस्तों कल फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।